BCCI के सचिव Jai Shah ने यह कंफर्म किया है कि बीसीसीआई ने किसी भी ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर को भारतीय टीम के हेड कोच की भूमिका के लिए संपर्क नहीं किया है। बता दें कि टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के खत्म होने के बाद बतौर हेड कोच राहुल द्रविड़ का भी कार्यकाल खत्म हो जाएगा। ऐसे में भारतीय टीम के नए हेड कोच के लिए भारतीय बोर्ड ने आवेदन मंगाए हैं। वहीं कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि बीसीसीआई ने ऑस्ट्रेलियाई के पूर्व कप्तान रिकी पॉन्टिंग और पूर्व भारतीय ओपनर गौतम गंभीर जैसे दिग्गजों से संपर्क किया था, लेकिन बीसीसीआई के सचिव Jai Shah ने इस रिपोर्ट को झूठा बताया है। दरअसल Jai Shah ने हाल ही में कहा कि किसी भी ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी से team india का कोच बनने के लिए संपर्क नहीं किया गया। शाह ने साफ तौर पर कहा कि मीडिया में ऐसी जो भी खबरें फैली थी वो एकदम झूठी थी। उन्होंने साफ किया कि team india का हेड कोच ढूंढना एक विस्तृत और सटीक प्रक्रिया है। Jai Shah ने आगे कहा कि ना ही मैं और ना ही बीसीसीआई ने किसी पूर्व ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर को भारतीय टीम के हेड कोच के लिए ऑफर नहीं किया। रिपोर्ट्स जो भी मीडिया सेक्शन में फैलाई गई वो सभी गलत हैं। सब इंटरनेशनल क्रिकेट की बात करते हैं तो भारतीय क्रिकेट टीम के हेड कोच से ज्यादा प्रतिष्ठा भूमिका हो कोई नहीं है। आपको बता दें, उन्होंने आगे कहा कि team india के पास विश्व स्तरीय फैन बेस है जिसे बेजोड़ समर्थन प्राप्त है। हमारा समृद्ध प्राप्त है हमारा समृद्ध इतिहास और खेल के प्रति जुनून इसे दुनिया की सबसे आकर्षक जॉब्स में से एक बनाता है। ये भूमिका उच्च स्तरीय व्यवसायिकता की मांग करती है। एक अरब प्रशंसकों की आकांक्षाओं को पूरा करना एक बड़ा सम्मान और बीसीसीआई सही उम्मीदवार को चुनेगा जो भारतीय क्रिकेट को आगे बढ़ाने में सक्षम हो। आपको बता दें, हाल ही में जस्टिन लैंगर और रिकी पॉन्टिंग ने इस बात का खुलासा किया था कि उन्हें बीसीसीआई की तरफ से मुख्य कोच के पद पर काबिज होने का ऑफर आया था। हालांकि दोनों ने इस ऑफर को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। अब बीसीसीआई ने सचिव ने पूर्व ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों के दावे को झूठा बता दिया है। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही खेल की ऐसी तमाम जानकारी के अपडेट्स के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।